हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज मैं आपको इस वीडियो में जो टाइम पीरियड होता है Simple Pendulum का, उसका जो Derivation है और जो एक्सप्रेशन है वो कैसे आता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। और ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से सिंपल हार्मोनिक मोशन के बहुत सारे आपको क्लूज समझ में आएंगे और इस तीन चार मिनट के वीडियो को देखकर आपके एग्जाम में भी, अ, तीन से चार नंबर, अ, बढ़ सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहले ये बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जो टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला डिराइव होगा Simple, अ, Pendulum के लिए, ये हमेशा स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए ही एप्लीकेबल होगा। मतलब क्या है उसका मैं आपको समझा देता हूं। तो ये है पेंडुलम बॉब, जिसका जो मास है वो है स्मॉल एम के बराबर, और स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट मतलब कि जब हम इस, अ, पेंडुलम को थोड़ा सा डिस्प्लेस करेंगे तब ये जो एंगल थीटा है ना, ये होना चाहिए स्मॉल, वेरी स्मॉल। और उसी स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए हम यहाँ पर टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला है उसको डिराइव करने जा रहे हैं। अब यहाँ पर इस एक्सट्रीम पोजीशन हो गई, ये, ये पोजीशन और ये पोजीशन, ये दोनों क्या है, एक्सट्रीम पोजीशन। इस एक्सट्रीम पोजीशन पे जो फोर्स एक्ट कर रहे होंगे इस पेंडुलम बॉब पे, वो मैं यहाँ पर लिखने जा रहा हूं। और एक चीज और कि जो लेंथ है इस पेंडुलम की वो है, अ, एल के बराबर, और यहाँ पर जो फोर्स एक्ट कर रहे होंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एम जी, ये फोर्स यहाँ पर एक्ट कर रहा है। इसी के साथ में ये जो लेंथ है पेंडुलम बॉब की वो है एल के बराबर, तो यहाँ पर ये जो लेंथ है वो भी होगी एल के बराबर। और यहाँ से हम ये थोड़ा कंस्ट्रक्शन करें तो हम ये लेंथ निकाल पाएंगे क्योंकि ये हमारे काम आएगी। तो ये एंगल थीटा है, तो ये जो एंगल है वो भी होगा थीटा के बराबर, और यहाँ से हम ये निकालेंगे तो ये आएगा एल, अ, साइन थीटा के बराबर। अब यहाँ पर, अ, साइन थीटा की जो आइडेंटिटी है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, वो यहाँ पर यूज कर सकते हैं। सो एंगल के जो सामने वाली साइड है वो होती है परपेंडिकुलर, तो चलिए इसको मान लेते हैं पी। सो, अ, साइन थीटा ये हो जाएगा पी बाय एल के बराबर, तो जो पी है वो हो जाएगा एल साइन थीटा के बराबर। ओके, अब यहाँ पर इस पोजीशन पे जो टॉर्क लग रहा होगा, अ, पेंडुलम पे वो हम निकाल लें, तो जो टॉर्क है, टॉर्क को हम टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं, और, अ, टॉर्क का फॉर्मूला होता है Force into perpendicular distance from axis of rotation. तो यहाँ पर जो फोर्स है वो है mg के बराबर और जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है from the axis of rotation वो है L sine theta के बराबर। तो यहाँ पर हम लिख देंगे m g sine theta, m g force और परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है, सॉरी यहाँ पर L और आएगा तो m g sine theta into L। अब यहाँ पर एक चीज देखने वाली है कि जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है वो इस डायरेक्शन में हो रहा है और इस Pendulum बॉब के ऊपर जो टॉर्क लगेगा ना वो इस डायरेक्शन में लगेगा। ये टॉर्क का डायरेक्शन है, ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन है, दोनों के डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है। ठीक है, तो उसी की वजह से यहाँ पर हमें नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा। तो जो टॉर्क है वो हो जाएगा minus m g sine theta into L. अब यहाँ पर मैं शुरू में आपको बता चुका हूँ कि ये केवल हम स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए निकाल लेंगे। सो फॉर अगर थीटा स्मॉल होता है तो ये जो साइन थीटा है ये नियरली बराबर हो जाता है थीटा के, और उस कंडीशन में जो टॉर्क है वो हो जाएगा minus m g L into theta. ये टॉर्क के लिए हमारे पास एक्सप्रेशन हो गया। और एक और तरीका है टॉर्क निकालने का, वो क्या होता है, moment of inertia into angular acceleration. So I जो है वो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया और अल्फा जो है वो है एंगुलर एक्सेलरेशन। इस Pendulum बॉब का मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें तो वो होता है एम एल स्क्वायर और अल्फा ये होता है second derivative of angular displacement with respect to time. तो यहाँ से uh, जो टॉर्क है वो हो जाएगा, आई की वैल्यू हम पुट कर दें, सो एम एल स्क्वायर इस इक्वेशन में पुट कर रहा हूं, और जो अल्फा है वो होगा d square theta by d t square. अब हमारे पास दो इक्वेशन होगी टॉर्क के लिए, ये इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू, दोनों का लेफ्ट हैंड साइड सेम है, तो राइट हैंड साइड को हम इक्वेट कर दें, दोनों की राइट हैंड साइड को इक्वेट कर दें तो हमें मिलेगा M L square d square theta by d t square equals to minus m g L theta. अब यहाँ पर एम से एम हो जाएगा कैंसिल, एक एल से एक एल भी हो जाएगा कैंसिल, और फाइनली हमें मिलेगा d square theta by D T square equals to minus G by L into theta. अब ये जो इक्वेशन आई है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसी का यूज करके हम यहाँ पर टाइम पीरियड का जो एक्सप्रेशन है वो निकालेंगे। ओके, अब इसे हम कंपेयर करेंगे जो सिंपल हार्मोनिक मोशन की इक्वेशन होती है। क्या होती है वो? Second derivative of displacement with respect to time, ये होता है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स के बराबर। मतलब जो एक्सेलरेशन है वो प्रोपोर्शनल में होनी चाहिए नेगेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट के। तो सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट होता है एक्सेलरेशन, और यहाँ से हम कंपेयर कर लें इन दोनों इक्वेशन को। ये एस एच एम की इक्वेशन है, इस एस एच एम की इक्वेशन से हम कंपेयर करें सो जो ओमेगा स्क्वायर है वो बराबर होगा जी बाय एल के, और यहाँ से हम ओमेगा की वैल्यू, अ, लिखेंगे तो वो हो जाएगी under root of G by L. और ओमेगा हम सभी को पता है, ओमेगा बराबर होता है टू पाई बाय टी के, और यहाँ से हम टाइम पीरियड की जो वैल्यू है वो हो जाएगी two pi by omega. Okay, ये, अ, वैल्यू हम यहाँ पर पुट करें तो ओमेगा की वैल्यू जस्ट हमें यहाँ पर पुट करनी है इस, अ, टाइम पीरियड के एक्सप्रेशन में। सो जो टाइम पीरियड है वो हो जाएगा two pi into under root of L by G. ये एक्सप्रेशन आ गया टाइम पीरियड के लिए for, uh, simple pendulum. Okay, so ये पूरा Derivation था टाइम पीरियड के लिए, and I hope that this video will be helpful for you all. आपको वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड होए आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.